Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Hello student, आपका Rahul Classroom में स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे jac board का क्लास टेन का सब्जेक्ट साइंस का सेट वन और ये आपका सब्जेक्टिव रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं। तो दाढ़ी बनाने में किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका अवतल दर्पण। आगे चलते हैं हम लोग। गोलीय दर्पण में फोकस दूरी एवं वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध है, तो इसका सही आंसर है आपका दूसरा F equal to R by two. आगे चलते हैं। प्रकाश के अपवर्तन की क्रिया में कौन सी भौतिक राशि अपरिवर्तित रहती है? तो इसका सही आंसर है आपका आवृत्ति। आगे चलते हैं हम लोग। एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता होगी, तो इसका सही आंसर है आपका वन डी। आगे चलते हैं हम लोग। फोर डी क्षमता वाले अवतल लेंस की फोकस दूरी क्या होगी? तो इसका सही आंसर है आपका 25 सेंटीमीटर। आगे चलते हैं हम लोग। वाहन के अग्रदीपों में किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर है आपका अवतल दर्पण। आगे चलते हैं। मानव नेत्र के जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वो है, तो इसका सही आंसर है आपका दृष्टिपटल। आगे चलते हैं हम लोग। समान नेत्र का दूर बिंदु क्या है? तो इसका सही आंसर है आपका अनंत। आगे चलते हैं हम लोग। नेत्र में जाने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण कौन करता है? तो इसका सही आंसर है आपका परितारिका। चलिए आगे चलते हैं, इसको आइरिस भी बोलते हैं। चलिए आगे चलते हैं। मानव नेत्र में प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होती है? तो इसका सही आंसर है आपका उल्टा कॉमा वास्तविक। तो इसका सही आंसर आपका डी होगा। आगे चलते हैं हम लोग। वन किलोवाट आवर निम्न में से किसकी इकाई है? तो इसका सही आंसर है आपका ऊर्जा। आगे चलते हैं। कूलम किसका एसआई मात्रक है? तो इसका सही आंसर है आपका विद्युत आवेश का। आगे चलते हैं हम लोग। विद्युत मोटर एक युक्ति है जो परिवर्तित करती है। पहला ऑप्शन है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, दूसरा विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, तीसरा है आपका रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, चौथा आपका विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में। तो इसका सही आंसर है आपका विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में। आगे चलते, जल का विद्युत अपघटन किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो इसका सही आंसर है आपका वियोजन अभिक्रिया। आगे चलते हैं हम लोग।
C U O plus H two, फिर उसके बाद है आपका C U plus H two O. दिए हुए अभिक्रिया में किस पदार्थ का उपचयन हो रहा है? तो इसका सही आंसर है आपका एच टू। आगे चलते हैं हम लोग। दिए गए चित्र में किस प्रकार की अभिक्रिया हो रही है देख लीजिए। तो इसका सही आंसर है आपका विस्थापन अभिक्रिया हो रही है। आगे चलते हैं हम लोग। निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक सूचक का उदाहरण है? तो इसका सही आंसर है आपका लिटमस पत्र। आगे चलते हैं हम लोग। किसी विलयन ना का पीएच मान 10 है, ठीक है, वह निम्नलिखित में क्या होगा? तो इसका सही आंसर है आपका क्षार। आगे चलते हैं हम लोग। दिया गया चित्र क्या सूचित करता है? तो देख लीजिए, हमें हमेशा हाथ साफ रखना चाहिए, हमें प्रयोगशाला में हाथ धोकर जाना चाहिए, हमें अम्ल से हाथ धोना चाहिए या सांद्र अम्ल तथा क्षार वाले बर्तन को चेतावनी चिन्ह है। तो इसका सही आंसर आपका डी होगा। आगे चलते हैं। इमली में कौन सा अम्ल होता है? तो इसका सही अम्ल है आपका टार्टरिक अम्ल होता है। आगे चलते हैं हम लोग। कौन अधातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है? तो इसका सही आंसर है आपका ब्रोमीन। आगे चलते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग अग्निशामक बनाने में किया जाता है? तो इसका सही आंसर है आपका सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। आधुनिक आवर्त सारणी किस आधार पर बना है? तो इसका सही आंसर है आपका परमाणु संख्या। आगे चलते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन धातु सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? तो इसका सही आंसर है आपका पोटासियम। आगे चलते हैं हम लोग। पृथ्वी की भूपर पट्टी में प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाले तत्व या यौगिक को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर है आपका खनिज। आगे चलते हैं हम लोग। प्रोपेनॉल में कौन अभिक्रियाशील समूह मौजूद है? तो इसका सही आंसर होगा आपका अल्कोहल। आगे चलते हम लोग। प्रकाश संश्लेषण क्रिया प्रक्रिया में निम्नांकित में क्या नहीं होता है? जल का टूटना, दूसरा ऑक्सीजन का मुक्त होना, तीसरा कार्बन डाइऑक्साइड का मुक्त होना, चौथा हो गया आपका कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग होना। तो इसका सही आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड का मुक्त होना। आगे चलिए, क्या नहीं होता के बारे में बात किया गया तो कार्बन यही नहीं होगा, कार्बन डाइऑक्साइड का मुक्त होना। आगे चलते हैं।
फ्लोएम में खाद्य पदार्थों का परिवहन पौधे में किस दिशा में होता है? तो इसका सही आंसर है आपका ऊपर और नीचे दोनों की ओर होता है, ठीक है। चलिए, विकक की रचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई को क्या कहते हैं? देखिए गलत लिखा हुआ, ऐसे विक्राणु होता तो इसका सही आंसर आपका बी ही होगा। आगे चलते हम लोग। फल को पकना, पकाने के लिए कौन सा हार्मोन उत्तरदायी है? तो इसका सही आंसर है आपका एथिलीन। क्या है आपका? एथिलीन है। आगे चलते हम लोग। एस्ट्रोजन स्रावित होता है तो इसका सही आंसर आपका अंडाशय द्वारा। आगे चलते हैं। नर युग्मक और मादा युग्मक के संलयन को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर है आपका निषेचन। आगे चलते हैं हम लोग। दिए गए चित्र में कौन सा जनन हो रहा है? तो देख लीजिए, इसका सही आंसर क्या होगा आपका? मुकुलन। आगे चलते हैं हम लोग। पक्षी और चमगादड़ के पंख है तो इसका ऑप्शन है देख लीजिए, समजात अंग, दूसरा अवशेषी अंग, तीसरा जीवाश्म, चौथा अंशजात अंग। तो इसका सही आंसर होगा आपका अंशजात अंग। आगे चलते हैं हम लोग। मेंडल अपने प्रयोग के लिए किस पौधे को चुना? तो इसका सही आंसर मटर है। चलिए आगे चलिए। निम्नलिखित में कौन उत्पादक है? तो इसका सही आंसर आपका घास। आगे चलते हैं लोग। किसी आहार श्रृंखला में शाकाहारी का निर्माण होता है तो इसका सही आंसर क्या होगा? प्रथम पोषी स्तर का। आगे चलते हैं हम लोग। ओजोन परत के अपक्षय के लिए जिम्मेदार है सीएफसी, आपको पता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जैव मात्रा ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है? तो इसका सही आंसर आपका नाभिकीय ऊर्जा। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। पवन ऊर्जा उत्पादन के लिए पवन की चाल न्यूनतम कितनी होनी चाहिए? तो इसका सही आंसर आपका पंद्रह किलोमीटर पर आवर। चलिए ये आपका चालीस का चालीस क्वेश्चन था। आगे हम सोशल साइंस का ही सब्जेक्टिव क्वेश्चन लेके आएंगे आप लोगों के सामने Set-1 का। तो आज के लिए धन्यवाद। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।